गुड मॉर्निंग बच्चों, आज के ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। कल हमने कलर्स नेम और एक्सरसाइज फर्स्ट का अध्ययन किया था। आज हम लेसन चार का दौरान कार्य करेंगे। तो उससे पहले अपन चित्रों को समझेंगे, फिर पाठ का दौरान करेंगे। इस पाठ में जो जो चित्र आए हैं उससे पहले अपन देखेंगे और उसकी वर्तनी के साथ दोहरान भी करेंगे। तो ये देखो, पहला चित्र आपको किसका दिखाई दे रहा है? काइट। किसका दिखाई दे रहा है? काइट। काइट यानी पतंग। तो इसका मीनिंग होगा के I T E, kite यानी पतंग। आगे देखो, ये चित्र किसका दिखाई दे रहा है आपको? लोयन। लोयन यानी शेर। L I O N, lion यानी शेर। इसके बाद देखो किसका चित्र दिखाई दे रहा है? Monkey. M O N K E Y, monkey यानी बंदर। इसके बाद देखो ये चित्र किसका दिखाई दे रहा है आपको? की। की यानी चाबी। के ई वाई, की यानी चाबी। इसके बाद देखो ये चित्र किसका दिखाई दे रहा है? बेल। बेल यानी घंटी। बी ई डबल एल, बेल यानी घंटी। इसके बाद देखो ये चित्र किसका दिखाई दे रहा है? इसको तो आप सब जानते हैं ना, पीकॉक। पीकॉक यानी मोर। P E A C O C K, peacock यानी मोर। आगे देखो, तो अपने ये चित्र देखा आपको अच्छे लगे ना? हाँ। इसके बाद देखो आज हम लेसन चार इस पाठ का दौरान करेंगे। तो अच्छे से ध्यान से सुनकर अपने को दौरान करना है। पहला वाक्य है, is that a kite, क्या वह एक पतंग है? तो इधर चित्र में देखो, आपको चित्र किसका दिखाई दे रहा है? पतंग का। तो ये सही है ना वाक्य? तो इसके लिए यस it is, हाँ वह है। आगे सेकंड वाक्य, is that a lion, क्या वह एक शेर है? तो इधर चित्र में देखो, चित्र सही दिखाई दे रहा है क्या शेर का? हाँ। तो इसके लिए होगा यस it is, हाँ वह है।
इसके बाद देखो तीसरा वाक्य, is that a monkey, क्या वह एक बंदर है? तो इधर आप सामने देखो चित्र में आपको क्या दिखाई दे रहा है? बंदर। तो ये वाक्य सही है ना? तो इसके लिए होगा यस it is, हाँ वह है। आगे देखो चौथा वाक्य, is that a की, क्या वह एक चाबी है? तो इधर देखो आगे सामने चित्र में चाबी का चित्र दिखाई दे रहा है क्या? हाँ, यस it is, हाँ वह है। आगे देखो पांचवें number, is that a bell, क्या वह एक घंटी है? तो चित्र देखो घंटी के दिखाई दे रहा है? हाँ, यस it is, हाँ वह है। आगे देखो छठा वाक्य, is that a peacock, क्या वह एक मोर है? तो इधर देखो सामने चित्र में क्या मोर दिखाई दे रहा है क्या? हाँ, यस it is, हाँ वह है। तो आज अपन ने इस पाठ का दौरान किया। इस पाठ को आपको घर पे पुनः पढ़ना है और इसके साथ साथ इसका हिंदी अनुवाद याद भी करना है। इसके बाद आज हम इसी पाठ के मीनिंगों का एक बार पुनः दौरान करेंगे। पहला मीनिंग है that, T H A T, that यानी वह है। I S is यानी है। I T it यानी यह है, वह है। इसके दोनों अर्थ भी सही है। दिस के साथ यह होता है और दैट के साथ वह होता है। वाई ई एस यस यानी हाँ। के I T E kite यानी पतंग। L I O N lion यानी शेर। M O N K E Y monkey यानी बंदर। के ई वाई की यानी चाबी। B E double L bell यानी घंटी। आगे है दस number meaning P E A C O C K peacock यानी मोर। तो इन मीनिंगों को आपको अच्छी तरह याद भी करना है और अपनी कॉपी में भी ये काम करना है। इसके बाद देखो अपन कुछ और काम करते हैं।
मैच the following, यानी ए को बी से मिलान करना। तो ए में तो अंग्रेजी में मीनिंग दिए हुए और बी में इसका हिंदी में अर्थ दिया हुआ है। तो पहला है लोयन। लोयन यानी क्या होता है? शेर। तो इसको अपन तीर की सहायता से मिलाएंगे। तो इधर बी में शेर कहाँ है? दो नंबर पर। L I O N lion यानी शेर। दूसरा है मैनी की। की यानी क्या होता है? चाबी। तो इधर बी में देखो चाबी तीन नंबर पर है। के ई वाई की यानी चाबी। आगे हैं मंकी। मंकी यानी बंदर। तो बी में पहले नंबर पर बंदर है। M O N K E Y monkey यानी बंदर। आगे देखो काइट। काइट यानी पतंग। तो इधर देखो बी में पाँच नंबर पर पतंग लिखा हुआ है। के I T E kite यानी पतंग। आगे हैं बेल। बेल यानी घंटी। तो बी में सबसे नीचे क्या नाम लिखा हुआ है? घंटी। B E double L bell यानी घंटी। आगे देखो इधर ए में सबसे लास्ट क्या मीनिंग है? पिकॉक। पिकॉक यानी मोर। P E A C O C K peacock यानी मोर। तो आपको ये समझ में आया क्या? तीर के सहायता से अर्थ को मिलान करना। इस कार्य को भी आपको कॉपी में करना है। इसके बाद देखो मिसिंग लेटर यानी खाली जगह, खाली जगह का उचित शब्द भरना। तो ये देखो के खाली जगह टी खाली जगह, इसमें क्या आएगा अपनों को वह शब्द भरना है। के I T E kite यानी पतंग। आगे देखो एल खाली जगह फिर खाली जगह एन, तो इसमें क्या आएगा? L I O N lion यानी शेर। आगे देखो एम खाली जगह एन खाली जगह ई वाई, तो इस मीनिंग को पूर्ण करना अपने को M O N K E Y monkey यानी बंदर। आगे हैं के ई खाली जगह, तो इसमें अपने को भरना है के ई वाई की यानी चाबी। आगे देखो पाँच नंबर, बी खाली जगह डबल एल, बेल यानी घंटी। तो इसमें आएगा B E double L, bell यानी घंटी। आगे देखो मीनिंग है पी खाली जगह खाली जगह सी खाली जगह सी के। तो ये मीनिंग है पिकॉक, पिकॉक यानी मोर। तो इसको अपन पूर्ण करेंगे P E A C O C K, peacock यानी मोर। तो ये काम ऐसे खाली जगह से उचित शब्दों की पूर्ति इस कार्य को आप ये मैंने तो बुर्श की सहायता से लिखा, थोड़ा अक्षरों की मोड़ सही नहीं है, आप अपनी पेंसिल से सुंदर जमा के अच्छे ढंग से इस कार्य को याद भी करोगे और कॉपी में भी करोगे। धन्यवाद।